सामने दिखने वाली इस महिला का नाम भावना है। भावना जनपद फिरोजाबाद की रहने वाली है। सत्तोलाला रेस्टोरेंट कोठी मीना बाजार पर मौजूद भावना अपने अपने पति और अपने परिवार के साथ आपबीती मीडिया को बता रही है। दरअसल मामला ताजनगरी में कुछ दिन पूर्व का है, जहां चार महिलाओं ने agra के संजय पैलेस स्थित यूथ हॉस्टल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पीड़ित महिला भावना के पति मोहित पर गंभीर आरोप लगाए थे। गबन के आरोपी मोहित की पत्नी भावना कहना है कि इस घटना के बाद पूरा परिवार सदमे में आ गया है और आत्महत्या के कगार तक पहुंच चुका था। महिलाओं का कहना था कि मोहित नाम के शख्स ने एफ बी के जरिए उच्च परिवार की महिलाओं से दोस्ती की, मानसिक शारीरिक शोषण किया और ब्लैकमेलिंग की। जनपद agra के रकाबगंज थाने में पीड़ित महिला की तहरीर पर मोहित के खिलाफ धारा चार सौ छह यानी गबन का मुकदमा भी दर्ज हुआ है। यह थी चार दिन पूर्व चार महिलाओं द्वारा आयोजित प्रेस वार्ता की बात। अब आपको बताते हैं कि मंगलवार को मोहित की पत्नी भावना ने क्या कहा। भावना का आरोप है कि उनके पति मोहित के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने वाली महिलाएं एक साजिश के तहत रैकेट का संचालन कर रही हैं। भोले वाले युवाओं को एफ बी, मैसेंजर एवं अन्य सोशल मीडिया के माध्यम से अपने मोहजाल में फंसाती हैं। फोटो और वीडियो के माध्यम से ब्लैकमेलिंग का कार्य शुरू करती हैं। पीड़ित भावना ने मीडिया के सामने कुछ दस्तावेज भी रखे हैं, जहां भावना का आरोप है कि आरोप लगाने वाली चार महिलाओं में एक महिला ने दिल्ली पुलिस में शिकायत की है, जिसका ढाई लाख रुपए में लिखा पढ़ी में समझौता हुआ है। उसके बाद एक और शिकायत दर्ज हुई है, जिसमें साढ़े सात लाख रुपए में लिखा पढ़ी में समझौता हुआ है। पीड़ित भावना का कहना है कि रकम ऐंठने का ये सिलसिला अभी रुका नहीं है, बदस्तूर जारी है। चारों महिलाओं में से एक महिला ने फिर एस पी सिटी agra के यहाँ लिखित शिकायत की है, जिसकी जांच और समझौते में एवज में महिला ने लिखा पढ़ी में साढ़े छब्बीस लाख रुपए की रकम वसूली है। पैसों की ओर मांग पूरी न होने पर भावना के पति मोहित पर रकाबगंज थाने में अभियोग पंजीकृत कर दिया गया है। पीड़ित भावना ने मीडिया के सामने WhatsApp के कुछ चैट भी उजागर किए हैं, जिसमें महिलाओं द्वारा मोहित को उकसाना और जबरन पैसे की मांग के संबंध में चैटिंग नजर आ रही है। मीडिया के सामने आपबीती सच्चाई बताने वाली मोहित की पत्नी और पीड़ित भावना ने साफ कहा है कि उन्होंने A D G zone Agra Rajiv Krishna से न्याय की गुहार लगाई है। सारे दस्तावेज उन्हें सौंपे जाएंगे। दर्ज मुकदमे की निष्पक्ष जांच के लिए गुहार लगाई जाएगी। इस कहानी में सब गोलमाल है, दोनों ओर से आरोप प्रत्यारोप हैं। एक तरफ मुकदमा दर्ज है, दूसरी तरफ आरोपी पर दर्ज मुकदमे की पत्नी ने मीडिया के सामने दस्तावेज सौंपकर खलबली मचा दी है। पर अब देखना होगा कि इस मामले में agra पुलिस क्या कार्रवाई करती है।
आजकल आप लोगों ने सुना होगा हनी ट्रैप। ये जो मेरा केस है कुछ इसी तरीके से है। ये चार पांच महिलाओं का एक संगठित गिरोह है जो दिल्ली से लेके agra तक चलता है। इसमें नीना दास नाम की एक लड़की है, औरत है, जिसकी आयु कम से कम लगभग पचास से पचपन वर्ष होगी, जो दिल्ली में रहती है। इसने मेरे मेरे पति से फ्रेंडशिप पे Facebook पे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, जिसके बाद इनकी फ्रेंडशिप हुई। फ्रेंडशिप होने के बाद इन दोनों के अच्छे संबंध बने। धीमे धीमे करके इन दोनों की बातें स्टार्ट हुई। बाद में नीना दास ने मेरे पति को ब्लैकमेल करके ढाई लाख रुपए अपने पति के साथ स्टाम्प पे लिखवा कर लिए थे, जो मेरे पास एविडेंस है।
बोलते रहिए आप,
जो मेरे पास लिखित में एविडेंस है कि हाँ, इनकी जो भी ढाई लाख लिए हैं इन्होंने लिखा पढ़ी में लिए हैं। उसके बाद इन्होंने दिल्ली में विवेक विहार में एक झूठी तहरीर दी, जिसमें इन्होंने मेरे पति पर झूठा आरोप लगाया, जिसकी वजह से इन्होंने परिवार की झूठा आरोप लगाया और मेरे पति को बोला कि ये मुझे ब्लैकमेल करता है, मेरी गंदी फ़ोटोज़ हैं इसके पास, मेरी वीडियो है जिसके द्वारा ये मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। उसके बाद जब हमें पता चला कि इन्होंने वहाँ पे एक झूठी तहरीर दी है, हमें पता हमें बुलाया गया। उसके बाद हम वहाँ पे गए, हमें जब वहाँ जाके पूरी स्टोरी पता चली तो नीना दास का बोलना था कि मेरे इसके पति ने मुझे ब्लैकमेल किया है। ब्लैकमेल करने के बाद वो हम लोगों ने, मेरे पति ने उसे ब्लैकमेल किया है और उससे पैसा मांगा है। उसके एक मिनट,
आगे बोलते रहिए आप।
आप बोलते रहिए, कागजों को बाद में देख लेंगे।
ठीक है, ज़बरदस्ती वसूल किए थे। उसके बाद उन्होंने वहाँ पे एक तहरीर दी झूठी। जब हमें पता चला तो हम वहाँ पे गए। सामाजिक इज्जत की खातिर और एक पत, मेरे पति की बदनामी ना हो, उनकी इज्जत बनी रहे, इसके खातिर हमने थाने में जाके समझौता किया। जो समझौता हुआ वो साढ़े लाख सात लाख रुपए का था, जिसकी जिसकी फोटोकॉपी मेरे पास ये है, ठीक है। उसके बाद जब इससे सारी इसका समझौता होने के बाद नीना दास से मेरे पति की फ्रेंडशिप ख़त्म हो गई। फिर सन दो हज़ार इक्कीस में नीना दास का मेरे पति के पास मैसेज आया कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, क्या तुम मुझे एक लाख रुपए दे सकते हो? मेरे पति ने मना कर दिया। उसके बाद इन्होंने फिर से एक एफ I R डाली थी, मतलब झूठा मुकदमा वहाँ पे दिया। उसके बाद जब इनका सब कुछ ख़त्म हो गया तो ये agra की रहने वाली रिश्का बिल्डानी के साथ आई। उन्होंने भी यही गेम खेला कि एक से पैसे लेने के बाद ये दोनों साथ में आए। रिश्का ने बोला कि मोहित शर्मा ने मेरे साथ बदतमीजी करी है, मुझे नशीले पदार्थ में घोल मतलब पानी में घोल कर नशीला पदार्थ दिया गया है, जिसको पीने के बाद मुझे बेहोशी हो गई थी, मेरे साथ रेप किया, ये किया। ऐसे ही रिश्का ने भी पहले तो हम लोगों से मतलब मेरे पति से पैसे लिए कि अगर तुम मुझे नहीं बताओगे तो मतलब तुम मेरा ये कर दोगे वो कर दोगे तो मैं तुम्हारे खिलाफ कंप्लेंट कर दूंगी। समाज के डर की वजह से और जेल जाने के डर की वजह से मेरे पति ने इनको एक बार में ढाई लाख रुपए, दूसरी बार में इनके पति के सामने साढ़े सात लाख रुपए दिए थे। उसके बाद में रिश्का ने एस पी सिटी ऑफिस में एक झूठी तहरीर दी, वहाँ पे जाके हमारा समझौता हुआ। उस समझौते के तब रिश्का ने सारे एविडेंस सारे जो भी हुए थे वो ये हैं, ये दो लाख रुपए का। यहाँ पे रिश्का ने खुद स्वीकृति दी है कि अब मेरा कोई लेन देन नहीं है, अब ये मामला ख़त्म हो गया। जब इन लोगों का ये मैटर ख़त्म हो चुका है तो अब ये इन पर किस बात का केस है। इसके बाद पूजा शर्मा आती है। पूजा शर्मा की दोस्ती मेरे पति से Facebook पे हुई थी। सबसे पहले पूजा शर्मा ने नीना दास से मिलवाया था मेरे पति को। नीना दास के बाद रिश्का, जिसकी बेटी और पूजा की रिश्का की बेटी और पूजा की बेटी एक ही स्कूल में पढ़ती हैं। रिश्का को मिलवाने के लिए, रिश्का से मिलवाने के लिए पूजा ने उनका जो WhatsApp ग्रुप होता है मदर्स का स्कूल का, उसमें मेरे पति को ऐड किया गलती से, फिर उनकी रिश्का की और उनकी फ्रेंडशिप करवाई। फिर बात बात में उन्होंने ऐसे करके फ्रेंडशिप को बढ़ाया। फिर उन्होंने जो टेक जो तरीका उन्होंने नीना दास के साथ अपनाया था वही तरीका उन्होंने रिश्का के साथ अपनाया। पहले वो हम लोगों को ब्लैकमेल करती थी, क्या कहते हैं अगर तुम पैसा नहीं दोगे तो मैं समाज में बदनामी कर दूंगी तुम्हारी, ये कर दूंगी, तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगी, तुमने मेरे साथ ये किया है, तुमने मेरे साथ गलत किया है, तुमने रेप किया है।
मैम तो आपके पति बार बार एक बार इंसान धोखा खा जाता है तो बार बार उसी कुएं में क्यों गया? मतलब एक नहीं तो पत्नी के होते हुए भी एक बार धोखा खा लिया, मुकदमा हो गया, पैसा दे दिया, फिर दोबारा फिर से वही मामला, फिर तीसरा बार बार क्यों, समझ में नहीं आया।
फ्रेंडशिप थी, जब ख़त्म हो, जब ये मैटर हुए थे, नहीं जब ये मैटर हुए थे जब ये मैटर हुए थे तब वो अनमैरिड थे, उनकी शादी नहीं हुई थी।
ओके। शादी कब हुई है?
शादी सन दो हज़ार अठारह में हुई है, ठीक।
ओके।
और जो रिश्का की और इनकी फ्रेंडशिप हुई है वो मेरी शादी से पहले हुई है।
ओके।
पति कहाँ पर है आपके?
मेरे पति बाहर हैं।
इस समय पति बाहर हैं।
हाँ, इन दोनों की Facebook के थ्रू फ्रेंडशिप हुई और इन दोनों की जो फ्रेंडशिप थी वो भी पूजा शर्मा ने ही करवाई थी।
अब आप क्या चाहती हैं?
अब मैं ये चाहती हूँ कि पूजा शर्मा, रिश्का बिल्दानी, नीना दास, जोशना द्विवेदी, इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई हो और इन्होंने जो मेरा पैसा ऐंठा है वो पैसा मुझे वापस किया जाए।
आप पुलिस के पास क्यों नहीं गई? आप पुलिस,
सामने देख के बोलिए,
मैं पुलिस के पास क्यों नहीं
हाँ, आप
अरे सामने देख, सामने
गई?
पुलिस के पास क्यों नहीं गई?
देखिए।
मैं पुलिस के पास इसलिए नहीं गई क्योंकि हमें इतना डरा दिया गया था कि लड़कियों का मामला है, कहीं का नहीं छोड़ेंगे, तुम्हारे पति को अंदर डाल देंगे, तुम्हारी बदनामी कर देंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। समाज में जो एक परिवार की इज्जत होती है उसे बचाने की खातिर हम लोग ये पैसा दे रहे थे। और ऐसा पैसा हमने ऐसे ही नहीं दिया है उनको, हमने थाने में जाके समझौता किया है। हमारे पास एक एक चेक है, एक एक एविडेंस है, एक एक स्टाम्प है जिस पर नीना दास के भी सिग्नेचर हैं, रिश्का के भी हैं, जिन्होंने खुद बोला है कि अब हमारा कोई कुछ भी नहीं है, अब हम ना आप मुझे जानते हो ना मैं तुम्हें जानती हूँ। जब हमारा और आपका सब कुछ खत्म हो गया तो आज ये पूजा शर्मा के साथ क्या कर रही हैं? ये गिरोह नहीं है तो क्या है? एक दिल्ली की रहने वाली, एक agra की रहने वाली, ये लोग यहाँ पे आके क्या कर रही हैं?